नमस्कार दोस्तों, IAS PCS ZONE में आप सबों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जो है हम लोग यहाँ पे 2024 में जो भी प्रमुख पुरस्कार एवं सम्मान दिए गए हैं उसको आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। क्योंकि यह इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे सेंट्रल, सेंट्रल लेवल पे एग्जामिनेशन हो या स्टेट लेवल पे एग्जामिनेशन हो या कोई पीसीएस लेवल का एग्जामिनेशन हो, वहां पे जो है पुरस्कार एवं सम्मान से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग एक बार इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा पूरा, और आपका एक से दो नंबर जो है हर एक एग्जामिनेशन में बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों से भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इसका फायदा हो सके। और हाँ, यदि इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, पद्म विभूषण कितने लोगों को दिया गया है? ठीक है, 2024 में जो पद्म विभूषण दिया गया है वह कितने लोगों को दिया गया है? ओके, यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है पांच लोगों को, छह लोगों को, सात लोगों को या दस लोगों को। तो देखिए यहाँ पर जो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा ऑप्शन ए, पांच लोगों को, ठीक है। पांच लोगों को जो है पद्म विभूषण मिला है, सत्रह लोगों को पद्म भूषण मिला है और एक सौ दस व्यक्ति को जो है पद्मश्री मिला है, ठीक है। यानी टोटल हम बात करें तो इस बार जो है एक सौ बत्तीस मिला है। कितना मिला है? एक सौ बत्तीस विभूषण मिला है, ठीक है, पद्म पुरस्कार मिला है दो हज़ार चौबीस में। और ये जो पांच लोग हैं उसमें आप नाम याद रख सकते हैं, वैजयंती माला बाली हैं जो कि कला के क्षेत्र से हैं और ये तमिलनाडु के हैं, ठीक है। दूसरा जो है वो कोनिडेला जो है, कोनिडेला चिरंजीवी हैं, ये भी कला के क्षेत्र से है और ये आंध्र प्रदेश से हैं, ठीक है। तीसरे जो व्यक्ति हैं वह है एम वेंकैया नायडू हैं जो कि सार्वजनिक मामले आंध्र प्रदेश से हैं, ओके। चौथे जो है वो बिंदेश्वर पाठक जो है, मरणोपरांत इनको दिया गया है, ये भी आप याद रखेंगे, और ये सामाजिक कार्यकर्ता है और ये बिहार से संबंधित है, ठीक है। तो बिहार में जो भी बिहार के बच्चे देख रहे हैं इस वीडियो को वो याद रखिएगा, बिंदेश्वरी पाठक जो है, बिंदेश्वर पाठक ये पूछा जाएगा, ठीक है। और पांचवा जो है दोस्तों ये है पद्मा सुब्रमण्यम जो कि कला के क्षेत्र से हैं और ये भी तमिलनाडु के हैं, ठीक है। तो तमिलनाडु के तीन व्यक्ति हैं, याद रखेंगे, और तीनों के तीनों कला से संबंधित हैं। चलिए तो इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अंठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसे दिया गया है? ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, उर्दू कवि गुलजार को, जगत गुरु गुरु रामभद्राचार्य को, उपर्युक्त में से दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। ओके, तो देखिए यहाँ पर जो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन सी, उपर्युक्त में से दोनों, ठीक है। अंठावनवां जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार तेईस मिला है ये मिला है उर्दू कवि गुलजार को और जगत गुरु रामभद्राचार्य को। तो ये, ये भी प्रश्न आप याद रखेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न। और ये भी याद रखेंगे कि यह पुरस्कार जो है दोस्तों ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। ये जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तैंतीसवां व्यास सम्मान दो हज़ार तेईस पुरस्कार किसे दिया गया? ठीक है, यानी कि व्यास सम्मान जो है दो हज़ार तेईस का यह पुरस्कार किसे दिया गया है? ऑप्शन में दिया गया है पुष्पा भारती, ज्ञान चतुर्वेदी, प्रभा वर्मा और शिवशंकर।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा पुष्पा भारती को, ठीक है। तैंतीसवां जो व्यास सम्मान 2023 मिला है ये मिला है किनको? पुष्पा भारती को, ठीक है। और यह पुरस्कार जो है दोस्तों ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। व्यास सम्मान जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। और यह पुरस्कार जो है पुष्पा भारती को उनके संस्मरण यादें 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 हेतु दिया गया, ठीक है, यादें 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 हेतु दिया गया है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, तिरपनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, दादा साहेब फाल्के हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। ऑप्शन में दिया गया है शाहरुख खान को, सलमान खान को, वहीदा रहमान को या आशा पारेख को, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी वहीदा रहमान को, ठीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 जो है दोस्तों ये किनको मिला है? वहीदा रहमान को मिला है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, बिहारी पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? बिहारी पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। ऑप्शन में दिया गया है डॉक्टर माधव हांडा को, मधु कांकरिया को, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को या आशा पारेख को, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा option A doctor Madhav Handa को, ठीक है। बिहारी पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? डॉक्टर माधव हांडा को, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, एबेल पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ठीक है। एबेल पुरस्कार ये याद रखेंगे, ये गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ याद रखेंगे एबल पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? चार ऑप्शन दिया गया है, डेनियल को, सुनील सिंह को, लुइस कैफरेली को या डेनिस पार, पार्नेल सुलिवन को, ठीक है। चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी लुइस कैफरेली को, ठीक है। एबल पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? लुइस कैफरेली को, याद रखेंगे, ओके। ये प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ये हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार। तो इंदिरा गांधी यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, डेनियल बरेनबोइम को, अली अबू अब्बाद को, उपर्युक्त में से दोनों या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी उपर्युक्त में से दोनों, डेलियम डेल, डेनियल बेरेनबोइम को और अली अबू अब्बाद को, ठीक है। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 दिया गया है, ओके। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। बुकर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? बुकर पुरस्कार 2023 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, शाहरुख खान को, डेलियन डेनियल बेरेनबोइम को, डेनिस पारेन सुलिवन को या पॉल लिंच को, ठीक है। चार ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन डी पॉल लिंच को, ठीक है। बुकर पुरस्कार 2023 जो है दोस्तों ये किनको मिला है? पॉल लिंच को मिला है। और यह पुरस्कार जो है दोस्तों ये भी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, बुकर पुरस्कार। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है?
ठीक है, आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, मोहम्मद सलीम को, जावेद अख्तर को, पालू पावुलरी सुब्बाराव को या अवंतिका को। ठीक है, आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी, पाबुलरी सुब्बा राव को। इनको मिला है पाबुलरी सुब्बा राव जी को। नेक्स्ट प्रश्न है, पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल पुरस्कार किसे दिया गया है? ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चार ऑप्शन दिया गया है, मुकेश अंबानी को, अनिल अंबानी को, सुनील अदानी को या रतन टाटा को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन डी, रतन टाटा को। किनको मिला है? रतन टाटा को। नेक्स्ट प्रश्न है, फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे दिया गया है? ठीक है, फ्रांस का जो है फ्रांस का जो है सर्वोच्च नागरिक नागरिक सम्मान। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, एस सुब्रमण्यम को, एस जयशंकर को, अजीत पवार को या शशि थरूर को। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन डी, शशि थरूर जी को। ठीक है, जैसा कि आप फोटो में यहाँ देख रहे होंगे, फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किन्हें दिया गया है? शशि थरूर को। नेक्स्ट प्रश्न है, जीडी बिरला पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है। ठीक है, चार ऑप्शन दिया गया है, आशा शिंदे को, अदिति शेंडे को, पूजा हेगड़े को या कैटरीना कैफ को। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन बी, अदिति शेंडे को। किनको दिया गया है? जीडी बिरला पुरस्कार 2023 अदिति शेंडे को दिया गया है। और ये भी याद रखेंगे, अदिति शेंडे जो है ये प्रथम महिला वैज्ञानिक है जिनको यह पुरस्कार मिला है। ठीक है, तो इसलिए ये ये प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यानी वीवीआई होता है। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, तेंजिंग नॉर्गे सम्मान किसे प्रदान किया गया है? तेंजिंग नॉर्गे सम्मान किसे प्रदान किया गया है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, मेडिसिन मार्च को, बी आर काम्बोज को, सविता कंसवाल को या दीपा भंडारे को। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी, संबिता कंसवाल को। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। तेंजिंग नॉर्गे सम्मान किन्हें दिया गया है? संबिता संबिता कंसवाल को। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, प्रोफेसर बी आर कंबोज को, प्रोफेसर दामिनी गुप्ता को, प्रोफेसर मिनी चौहान को या डॉक्टर एस सुब्बा राव को। ओके, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार दिया गया है प्रोफेसर बी आर कंबोज को। किनको दिया गया है? प्रोफेसर बी आर कंबोज को। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वीवीआई है। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, भारत रत्न पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये हमेशा पूछा जाता है, तो आप इसे एकदम रट लीजिएगा। ठीक है, चार ऑप्शन दिया गया है, कर्पूरी ठाकुर को, लाल कृष्ण आडवाणी को, उपर्युक्त में से दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन सी, उपर्युक्त में से दोनों, यानी कर्पूरी ठाकुर और लालकृष्ण आडवाणी जी को। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक, ठीक है, साहित्यिक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया?
यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, सुजीत मेहता को, संजीव सिंह को, बादल प्रकाश बादल को, बादल प्रकाश को या सुकृता पाल कुमार को। ओके, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार दिया गया है सुकृता पाल कुमार को। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। ये भी प्रश्न याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लीफ एरिकसन, ठीक है, लीफ एरिकसन लूनर पुरस्कार किसे दिया गया है? चार ऑप्शन दिया गया है, इसरो को, नासा को, उपर्युक्त में से दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा ऑप्शन है इसरो को। ठीक है, लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, वीवीआई है ये। लीफ एरिक्सन जो पुरस्कार दिया गया है दोस्तों इसरो को, ये दिया गया है चंद्रयान थ्री के लिए। ठीक है, किनके किसके लिए दिया गया था? चंद्रयान थ्री के लिए, लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार। नेक्स्ट प्रश्न है, लता मंगेशकर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? ये भी प्रश्न पूछा जाता है, इसे भी आप याद रख सकते हैं। आशा भोसले को, माधुरी दीक्षित को, संजय दत्त को या सुरेश वाडकर को। ठीक है, तो यहाँ जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 18 का, ये हो जाएगा ऑप्शन डी सुरेश वाडकर को। इनको दिया गया है सुरेश वाडकर जी को। लता मंगेशकर पुरस्कार 2023 सुरेश वाडकर जी को दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, सरस्वती सम्मान 2023 किसे दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सरस्वती सम्मान 2023। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, प्रभात वर्मा को, शिव शंकर को, वहीदा रहमान को या आशा पारेख को। ठीक है, तो यहाँ जो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा प्रभा वर्मा को। इनको दिया गया है सरस्वती सम्मान 2023, ये दिया गया प्रभा वर्मा को। इनकी उपन्यास है रौद्र सात्विक के लिए। किसके लिए दिया गया है? रौद्र सात्विकम के लिए, रौद्र सात्विकम के लिए। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यह है अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार 2024 किसे दिया गया? अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार 2024 जो है दोस्तों, यह किसको दिया गया है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, मीणा लेखी को, स्मृति ईरानी को, निर्मला सीतारमन को या प्रोफेसर मीणा चरंदा को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? प्रोफेसर मीणा चरंदा को। तो यहाँ पे हम लोग 20 प्रश्न को कंप्लीट किए हैं और ये 20 प्रश्न जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस 20 प्रश्न को तो आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, और आपका इसमें कितना प्रश्न सही हुआ है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में भी बता दीजिएगा, और अगला जो है टॉपिक, किस टॉपिक पे हम वीडियो बनाएं ये भी आप जरूर हमें सुझाव दीजिएगा, ठीक है, तो मैं उस पर जरूर वीडियो लाऊंगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। जय हिंद।